हेलो बच्चों, welcome to Edu Mansion. मेरा नाम है श्रेष्ठ गुप्ता और मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं E-Counselling के बारे में। 2023 के Sainik School के E-Counselling का अभी-अभी एक बहुत लेटेस्ट अपडेट आया है। मेन वेबसाइट पे एक पीडीएफ आई है, जिस पीडीएफ को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं, जिसके बाद आपको समझ आ जाएगा कि आपको E-Counselling के लिए क्या-क्या करना है। ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। इस ऑफिशियल डॉक्यूमेंट को मैं एक बार रीड कर देता हूं और इसमें मेन मेन पॉइंट्स मैं आपको समझा देता हूं। देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग में लिखा हुआ है instructions for registration for admission into Sainik schools. तो अल्टीमेटली ये क्या कहना चाह रहा है कि जब आप E-Counselling करेंगे तो उससे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। उस रजिस्ट्रेशन के लिए क्या-क्या करना है, क्या-क्या इंफॉर्मेशन है, वो इस पीडीएफ में दिया हुआ है। इस पीडीएफ का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं धीरे-धीरे करके और मेरे साथ-साथ वीडियो के अंत तक चलेंगे तो आपको एक-एक पॉइंट मैं बारी-बारी से समझाता जाऊंगा। सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो ये है कि आप इस नाम को याद रख लीजिए, all India Sainik school admission counselling, AISSAC। तो जब तक आप काउंसलिंग करने वाले हैं आपको ये शॉर्ट फॉर्म बार-बार दिखाई देगा, AISSAC। जैसे आपने रटा था AISSEE All India Sainik School Entrance Exam, वैसे ये है AISSAC, All India Sainik School Admission Counselling. उसके बाद आपको सबसे इंपॉर्टेंट डेटा यहाँ पर मिलता है कि या तो ये 6 तारीख को स्टार्ट होगा, 6 मार्च को, या उसके बाद स्टार्ट होगा। तो इन्होंने इंफॉर्मेशन भले ही ये दी हुई है कि 6 तारीख या 6 तारीख के बाद स्टार्ट होगा, लेकिन ऑफिशियल अनाउंसमेंट वेबसाइट पे ये भी बोल रही है कि 6 मार्च को शाम को 4 बजे ये E-Counselling का प्रोसेस शुरू हो सकता है। तो 99% चांस है कि 6 मार्च 2023 को शाम को 4 बजे E-Counselling शुरू हो जाएगा। अगर नहीं भी होता है तो विद इन अ डे, एक या दो दिन के अंदर में शुरू होना गारंटीड है। चौथे पॉइंट पर अगर हम आए तो यहाँ पर देखते हैं कि हम रजिस्ट्रेशन जो करेंगे, हम E-Counselling शुरू करने से पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है। उस रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है? उसका सबसे पहला प्रोसेस है आपको एप्लीकेशन नंबर की जरूरत पड़ेगी। तो एप्लीकेशन नंबर आपके पास ऑलरेडी है। एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ को यूज करके ही आपने अपना, अपना स्कोर कार्ड निकाला था, तो एप्लीकेशन नंबर आपके पास ऑलरेडी है। उसके अलावा आपको क्या नीड होने वाली है? उसके अलावा आपको नीड होने वाली है आपके मोबाइल नंबर की और आपके ईमेल आईडी की। आपके मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी दोनों पे ही वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी भेजा जाएगा। जब आप अपना एप्लीकेशन नंबर डालेंगे उसके बाद तो आपका ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी डाल के वेरीफाई करना है और उसके बाद आपको एक पासवर्ड बनाने के लिए बोला जाएगा। तो ओटीपी डालने के बाद आपको ऑप्शन आएगा कि मेक अ पासवर्ड, है ना। वो पासवर्ड आप बनाओगे, दो बार पासवर्ड लिखना पड़ता है, एक बार नॉर्मल पासवर्ड, फिर उसी पासवर्ड को दोबारा लिखना पड़ता है कंफर्मेशन के लिए। और इस तरीके से अगर आप देखोगे तो आपको पासवर्ड, आपका पासवर्ड बन गया। अब क्या होगा, पासवर्ड बनने के बाद दोबारा से आपको लॉगिन वाला पेज पे जाना पड़ेगा और वहां पर आपको फिर से एप्लीकेशन नंबर डालना पड़ेगा और एप्लीकेशन नंबर के साथ साथ आपको अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा जो अभी अभी आपने बनाया था, और वो पासवर्ड आपको याद रखना है। अपना एप्लीकेशन नंबर आप किसी के साथ शेयर कर सकते हैं, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आ, जैसे हमने फॉर एग्जांपल अपने स्टूडेंट से एप्लीकेशन नंबर और उनका डेट ऑफ बर्थ लिया था, it's okay to give that. लेकिन एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड जो भी है आपका, वो पासवर्ड आप तभी शेयर करिए जब सामने वाले पे आप 100% ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि उस पासवर्ड का यूज करके आपकी E-Counselling के साथ छेड़छाड़ की जा सकती है। इसीलिए किसी भी रैंडम इंसान को या कंप्यूटर दुकान वाले को अपना पासवर्ड ना दें, कोशिश करें कि पासवर्ड उन्हीं के पास दें जिन पे आप ट्रस्ट करते हैं। आगे बढ़ते हैं, आपने पासवर्ड डाल दिया, आपने रजिस्टर कर लिया, उसके बाद क्या प्रोसेस है? उसके बाद आप देखेंगे कि जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली जो आपका डिटेल है वो Sainik School के पास चला जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है और अब आप E-Counselling शुरू कर सकते हैं। E-Counselling के लिए आप एलिजिबल हैं। Candidates will be asked to reconfirm the details. तो जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे होंगे तो उसमें बार दोबारा पूछेगा कि एक बार चेक करके बता, चेक कर लीजिए कहीं कुछ गलत तो नहीं भर गया है, पर आपको करना है यस कंफर्म, मैंने सब कुछ सही भरा है, और फिर उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। Candidates not registering on AISSAC 2023 portal will not be considered for the allocation of seats in any of the Sainik schools, including new Sainik schools. तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पॉइंट नंबर 9। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया E-Counselling के पोर्टल में, रजिस्ट्रेशन अभी शुरू नहीं हुई है तो पैनिक नहीं करना है। 6 मार्च 2023 शाम के 4 बजे के बाद रजिस्ट्रेशन शुरू होने के चांसेस बहुत ज्यादा है। अगर नहीं भी होते हैं तो एक दो दिन के अंदर में स्टार्ट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, क्योंकि रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे तो आप E-Counselling में भर नहीं पाएंगे, और E-Counselling अगर आपने फिलअप नहीं किया तो आपको Sainik School में एडमिशन नहीं मिलेगा, चाहे आपके मार्क्स कितने भी अच्छे आए हों Sainik School की एग्जाम में। तो जो भी गाइडलाइंस है उसके बारे में डिटेल्स मैं पूरी वीडियो अभी मैं बना के डाल दूंगा। आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे कोई भी डेटा मिस मत हो। बहुत ज़्यादा रिग्रेट हो सकता है अगर आपने अच्छे मार्क्स लाए, आप क्वालिफाई हो गए पर E-Counselling आपने ढंग से नहीं भरा तो। उसके बारे में डिटेल्स में मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दूसरी बात कि अगर आपको लग रहा है कि आप इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं, आप दिन भर श्रेष्ठ सर के ऊपर, मेरे ऊपर, यानी कि आप यूट्यूब के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं होना चाहते हैं, तो kindly keep visiting AISSAC 2023 portal for the latest updates on e-counselling from time to time. आप बोलिएगा सर ये कहाँ से करें, आप गूगल पे जाइए, वहां पर सर्च करिए Sainik School e-Counselling 2023, जो पहला लिंक आता है वो पहला लिंक ही ऑफिशियल वेबसाइट का है, वहां पर आप क्लिक करके जाइएगा तो वहां वेबसाइट के ऊपर सारा डेटा दिया होगा। ये जो पीडीएफ मैं आपको शो कर रहा हूं वो भी कहां से आया है, it has also came from the website itself. तो I think आप लोगों को, अ, मैंने जो भी बताया है वो सब कुछ समझ आया होगा। कोई भी डाउट्स है कमेंट में तुरंत मैसेज करिए। अ, स्टूडेंट की लाइफ का सवाल है, सिलेक्शन का सवाल है, एडमिशन का सवाल है, कोई भी डाउट होगा कमेंट करिए, मेरे पास जब भी टाइम मिलेगा मैं आपके कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा। अदरवाइज अगर आप मेरे से जुड़ना चाहते हैं, डायरेक्टली मेरे से WhatsApp पे बात करना चाहते हैं, आप हमारा WhatsApp ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, और हमारा Telegram Group भी है जिसमें आप लिंक से जाके डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी है उससे ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि कोई भी अपडेट आती है, कोई भी नई वीडियो आती है तो उसका, उसका आपको नोटिफिकेशन वहां पर मिल जाए। आई थिंक इतना काफी है। नेक्स्ट वीडियो पर मिलते हैं, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्रेष्ठ सर की क्लास। टाटा, बाय बाय, जय हिंद।